नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप ही News4Nation पर। Bihar में बीपीएससी से शिक्षक बहाल जो हुए हैं उनकी ट्रेनिंग निर्बाध रूप से चलेगी और ये ट्रेनिंग Holi के दिन भी होगी। और इसको लेकर के जो है काउंसिल जो कि इस तरह की चीज़ों को देखता है, शिक्षा विभाग के अधीन है, उस काउंसिल ने ये आदेश जारी कर दिया है और जिन लोगों ने छुट्टियां पहले से ले रखी हैं उन तमाम लोगों की छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है। KK Pathak के विभाग की तरफ से जारी इस फरमान के बाद अब जो है बड़ी संख्या में जो लोग हैं इसका विरोध कर रहे हैं। लोग ये कह रहे हैं कि ये कैसी बात है कि जो त्यौहार है उस दिन भी जो है ट्रेनिंग के नाम पर जो है लोगों को यहाँ पर बुलाया जा रहा है। तेईस मार्च को राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद जो है आ, उसके तरफ से जो Bihar state education research and training जो काउंसिल है उसके तरफ से एक चिट्ठी जारी की गई है और इसमें उसके निदेशक की तरफ से चिट्ठी भेजी गई है कि उपयुक्त जो विषय हैं यानी कि प्रशिक्षण कार्यों के निर्बाध संचालन हेतु आवश्यक निर्देश परिषद कार्यालय का पत्रांक जो है एक सौ एक हजार एक सौ छियासठ और बीस तीन दो हजार चौबीस। अब नीचे लिखा गया है महाशय उप, महाशय उपयुक्त विषयक प्रसंगाधीन पत्र के आलोक में दिनांक 25 मार्च 2024 से दिनांक 30 मार्च 2024 तक प्राथमिक विद्यालयों कक्षा एक से पाँच में कार्यरत शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम संचालित किया जाना है। आदेश में निर्देश दिया जाता है कि प्रशिक्षण कार्य से जुड़े सभी साधन सेवी, सभी प्रकार के पदाधिकारी तथा कर्मी एवं संस्थान में सेवा प्रदाता सभी प्रकार के एजेंसियों से जुड़े सभी कर्मी संस्थान में दिनांक 25 तीन दो हजार चौबीस से 30 तीन दो हजार चौबीस तक उपस्थित रहकर प्रशिक्षण कार्यक्रम के निर्बाध संचालन हेतु अपने अपने दायित्वों का निर्वहन करेंगे। यदि अधोहस्ताक्षरी के द्वारा पूर्व में किसी संबंधित पदाधिकारी, संसाधन सेवी एवं कर्मचारी द्वारा अवकाश स्वीकृति दिए हेतु दिए गए आवेदन के आलोक में उसका दिनांक पच्चीस तीन चौबीस से दिनांक तीस तीन दो चौबीस तक या उसके मध्य किसी भी तिथि को अवकाश के उपभोग की सब के माध्यम से प्रदान की गई है तो उसे स्वीकृत किए गए अवकाश को रद्द माना समझा जाएगा। अतः ये निर्देश दिया जाता है कि सभी संबंधित को अपने स्तर से भी सूचित करना सुनिश्चित करेंगे। अवकाश के दिन कार्य करने वाले पदाधिकारी, साधन सेवियों एवं कर्मचारियों को नियमानुसार क्षतिपूर्ति अवकाश देय होगा। ये चिट्ठी लिखी गई है राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद की तरफ से कक्षा एक से पाँचवीं तक के प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षकों की ट्रेनिंग होनी है और ये ट्रेनिंग 25 तारीख यानी कि होली के ठीक एक दिन पहले से लेकर के 30 मार्च तक होनी है और इसी बीच में ये कहा गया है कि ये ट्रेनिंग चलती रहेगी और इसमें किसी भी प्रकार का जो जो कोताही है वो बर, जो वो नहीं बरती जाए। तमाम लोगों को उपस्थित रहने के लिए कहा गया है। तो KK Pathak के शिक्षा विभाग की तरफ से लगातार एक एक करके आ रहे जो आदेश हैं वो चीख चीख के तमाम तरह की बातें कर रहे हैं, आ, सरकार की नीतियों पर सवाल खड़े कर रहे हैं। और ऐसे में जब देश के सबसे बड़े त्योहारों का एक आ, जो है इंतज़ार जब साल भर लोग करते हैं होली के, के दिन का, तो Holi के दिन भी जो है इन तमाम शिक्षकों की ट्रेनिंग कराई जाएगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देखते रहिए News4Nation.